दोस्तों आज का वीडियो होगा वह बहुत ही इंप़र्टेंट होगा आप लोगों के लिए बहुत ही इंप़र्टेंट होगा यह विडियो क्योंकि में बच्चों यह वीडियो जो है AGTA, STA, ROARO सबके लिए important है बहुत ही important वीडियो होने वाला है ठीक है? बहुत ही important वीडियो होगा आज योजना, राजी सरकार और केंदर सरकार की जो प्रमुक योजनाए है उनके विशे में हम चर्चा करेंगे और यहां से कोशन आपको जरूर मिलेंगे इससे पहले आप हमारे चैनल पे आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लिजिए जिससे सारे वीडियो आप तक पहुँचे और आपका सेलेक्शन हो ठीक है? और जो भी विकेंसी हैं वो पेंडिंग में हैं बहुत जल्द आपको देखने को मिलेंगी AZTA हो या STA हो या फिर UPP हो आपको जरूर विकेंसी मिलेंगी आज का जो वीडियो होगा बहुत अच्छा वीडियो है धान से सुनियेगा चलिए कोशन नमबर वन देखिए कोशन नमबर वन क्या कह रहा है मेरे बच्चों कोशन नमबर वन कह रहा है कि सूची एक को सूची दो से मिलाना है प्रमुख योजनाएं हैं और योजनाओं से सम्मंदित वर्स है कौन सी योजना किस वर्स से सम्मंदित है हम इसकी बात करेंगे और ये योजनाएं चार जो दी गई हैं, बहुत important योजनाएं हैं, महत्पूर्ण योजनाएं हैं, आपके exam में मेरे बच्चों सीधे सीधे पूछे आती हैं, चलिए, हम start करते हैं, ए, अंतियोदे योजना जब आई थी, तो ये 2000 में आई थी, मेरे बच्चों, तो इसका होग एका होगा, चार, मतलब 2000 में अंतियोदे योजना आई थी, अंतिसम्वन्दित या योजना थी, एका 4, ठीक है, अब बदेखए, एका 4, जो है, मेरे बच्चों, दो में हैं, इसका मतलब ये दोनों गलत होगा है, इन दोनों में कोई एक होगा, चलिये, हम ये आम आदमी ब आप्शन राइट है ठीक फिर जननी सुरच्छा योजना 2005 में आई थी स्वास्त भीमा योजना 2008-09 में आई थी ये प्रमुक योजनाय में द्यान अखना कोशन यहां से जरूर जरूर आने की प्रवल संभावना है केंद्र सरकार के द्वारा जो योजनाय चलाई गई है बहुत सारी योजनाय चलाई गई है असीघाट यहां से कोशन बराबर बराबर पूचा जाता है मर्दा स्वास्त कार्ड योजना बहुत सारी योजनाय थीक है सुमंगला योजना शुकन्या योजना उज्जला उज्जला 2.0 सब योजनाओं के विशे में हम तर्चा करेंगे ट्राइ सेम ठीक है बहुत सारी योजनाओं के विशे में आज हम बात करेंगे और ये प्रॉपिक आप के लिए बहुत ही महात्पूर होने वाला है चलिए कोशन संक्याक टू की तरह बढ़ते हैं देखिए नंबर दो नंबर दो क्या कहता है देख लिजिए मुक्य मंत्री अभिधाय योजना के संबन्द में निम्लिखित कतलों पर विचार करना है अब दर देखो एका देखिए मैं आपको बता दूं ये 새로i is pcs की कोचिंगो के लिए को चोपूचिंगो को चलाने के लिए मेरे बच्चों ठीक है ये IS, PCS, ठीक है, कोचिंगे, और प्लस नीट में जो ही आपकी परिच्छाएं होती है, उनको चलाने के लिए एक अभिदे नाम से योजना आई थी, जो निशुल्क सिच्छा, निशुल्क कोचिंग जो है, बच्चों को देने का कार किया, और इस इन कोचिंगों में पढ़ करके, बहुत सारे बच्चों ने भी जो है, अपने जीवन को जोल किया है, जौब को पाया है, तो इससे सम्मंदित यह है, चलिए, हम बात करते हैं, इसमें क्या कहा गया है, कत्रों पर वचार करना सत्यकतन चुनना है, इसका सुवारम्ब 2021 म के तहद विभिन प्रतियोगी परिच्छाओं की तयारी करने वाले चात्रों को पत्मा 18,000 रुपे की यह गलत है आपका, यह योजना उत्तरप्रदेश के सभी 18 मंडलों में सुरू की गई, मतलब एक और तीन सही है, एक और तीन यह राइट आंसर है मेरे बच्चों, तो द देखो, UPPSC करा रहा है, ठीक है, तो लेविल इसका जो है वह थाई होगा, कोशनों का, तो उसी हिसाब से हम कोशनों को ले करके आए हैं, जिससे आप देखेंगे इसका लेवल क्या है और कितने important कोशन यहां से आपको बिलेंगे, चलिए, कोशन संक्या 3 की तरफ हम बढ़त कोशन संक्या 3, देखिए, मेरट से प्रियागरास तक निर्मित होने वाले गंगा एक्सप्रेस वे परियोजना की अनुमानित लंबाई के तरफ है, तो लेको इसमें लंबाई important है, लंबाई भी पूच लिया जा सकता है, प्लस गंगा एक्सप्रेस वे परियोजना में जो ह है, उन जिलो के नाम पूच सकते हैं, या ऐसे करके पूचा जा सकता है कोशन निम्न में किस जिले से, किस जिले से मेरे बच्चों ठीक है, गंगा एक्सप्रेस वे परियोजना नहीं निकली है, ऐसे करके, तो कोशन कई प्रकार की बन सकते हैं, सबसे पहले हम इसकी है मेरे बच्चों 594 और यह किन किन दिलों से निकली है ये भी देख लो ठीक है द्यान देखना मेरट हापूर्ग बुलंद सहर अम्रोहा मेरट हापूर्ग बुलंद सहर अम्रोहा और आगे देख लिए ठीक है संभल बंदायू साजहापूर्ग साजहापूर्ग संभल बंदायू साजहापूर्ग हर दोई उन्नाओ रायवरेली और प्रियागराज ये प्रमुकरा जिले है एक दो तीन चार पांग छे साथ आट नौ दस ग्यारा ठीक है ये है गंगा एक्सप्रेस वे इन जिलों से होकर के जो है गुजरेगी सब्सक्रक्तिक किदल घृषल मेरे बच्चों आपको टेलिग्राम चैनल पर मिल जाएगी तैलिग्राम चैनल मिल जाएगी स्टडी विदिं मिरसर आप पर prompt पर जाएंगे ठीक है प्लेस्टोर से डॉनलोड कर लीजिए तरी हाँ प्लेस्टोर से आप टेलीगाम चैनल को डॉनलोड कर दीए ठीक है ध्यानकना और आप जाएए इस्टडी विद नीरत सर वहाँ पर आपको इसकी पीडियेफ प्रवाइट कफ हो जाएगी चलिए कोशन स प्रिशन संख्या 4 क्या कह रहा है? बहुत बढ़िया प्रिशन है कि दिखिये लिखा है रास्टी वनृजियू गूर्डी द्वारा कुशन संख्या 4 रास्टी वनृजियू गूर्ड़ द्वारा गिद्धों के सतनच़ड है तो एक कार योजना की मंजूरी अक्तूब्र PC에서 में प्रदान की गई है इस योजना की कार्यावध की दनी है बढ़िया कोशन है राष्टी वनी जीव गोर्द्वारा गिद्धों के समच्छड है तो एक कार्योजना की मंजूरी अक्टूबर 2020 में प्रदान की गई है इसकी योजनावधी को हम जो है बात करेंगे ठीक है चलिए इसकी योजनावधी जो है मेरे बच्चु ये है वर्ष्ट 2021 से 2025 तक दोजारी किसे योजनावधी है ठीक है और हां द्यानकना गिद्ध पजनन केंडर भी खोले गए हैं भारत के पांच राज्यों में जो है गिद्ध सांच्छण पजनन केंडर खोले गए हैं पांच राज्यों में गिद्ध, प्रजिनन, सनच्छ, केंद्र भी खोले गए हैं, उसमें सबसे पहले हम यूपी खुलाएंगे, पहले नमबर पे पांच राज्य हैं, ज्यान लखना, एक है यूपी, फिर आपका है करनाटक तिपुरा महरास्ट, और तमिलाडू, ये पांच राज्य हैं, जहां पर गिद्ध, गिद्ध जो है, प्रजिनन, सनच्छ, केंद्र खोले जाएंगे, इसकी जो है, कार्यवर्ण, दोजार किस से दोजार पत्चीस तक रखी गई है, चलिए, कोशन संक्या, हम पांच की तरफ बढ़ेंगे, बहुत प्रिष्ण है, कोशन संक्या पांच, देखिए क्या कहता है, ग्रामीड परिवारों को 10 रुपिये मूली पर उच गुडवत्ता के LED बल्व उपलवद कराये जाने के उदेश से, मार्च 2021 में ग्राम उजाला कारिकरम की शुरुवात उत्तर प्रदेश के किस स्थान पर की ग गोरदफर, वारार्सी, लखनाव या कानपुर, कोशन संक्या पांच की तरफ हम बढ़ेंगे, ठिक है, तो इसकी सुरुवात की गई वारार्सी से, बहुत बढ़िया प्रिश्ण है, वारार्सी से जुरुवात की गई ध्यानिकना जू है ग्राम उजाला कारिकरम की, कोशन कोशन संक्या 6 क्या कहता है कि किसानों की आय बढ़ाने तथा नई तक्नीकी एवं सरकारी योजनाओं की जानकारी किसानों तक पहुचाने के उद्देश के साथ किसान कल्याण मिशन का प्रारम उत्तर प्रदेश में कब किया गया बहिया इसको मैं जूम भी कर दूँ बहुत बढ़िया प्रेस्ट है ज्यान लटना कहा गया है किसानों की आय बढ़ाने तथा नई तक्नीकी एवं सरकारी योजनाओं क कि जानकारी किसानों तक पहुचाने के उद्देश के साथ किशान कल्याण मिशन का प्रारं उत्तर परदेश में कब किया गया है छे नम्मर ठीक है तो ये वर्स 2021 में किया गया है ये प्रदेश के सभी 824 विखाज खंडू में प्रारम किया गया में परदेश के सभी जुह 824 विखास खंडू में किशान करियार मिशन की चुरुबात की गई चलिए 7 नंबर पे बात करते हैं 7 नंबर देख लीजिए कितना बठिश्क न है देखिये लिखा गया है उत्तर प्रदेश कोशन देखिए उत्तर प्रदेश सरकार की कैबनेट द्वारा जुलाई 2020 में उत्तर प्रदेश स्टाटप नीत 2020 को मनजूरी परदान की गई है इस संबंद भी निम्लिकित कथनों पर विचार करें बहुत बढ़ी अप्रेशन है देखिए STA के लिए ये क्लास रामबार है दूसरी क्लास है ये क्लास आप आरो यारो के लिए भी चोईस कर सकते हैं और ये क्लास AGTA जो योजनाओं से संबंदित है उसमें ये कोशन जो है आ की गई है इस संबंद में निम्लिकित कथनों पर तुम्हें विचार करने हैं मेरे बच्चो ठीक है चलिए देखते हैं यह स्टार्टप नीत अधिशूचना जारी होने से पांच वर्स के लिए लागू होगी देखिए हाँ ये नीत जो बंदी है मेरे बच्चो जिस दिन ज देश का सबसे बड़ा इंक्लूबेशन हब इस्थापित किया जाएगा जी नहीं ये गलत है आगे बढ़ते हैं इस स्टार्टप नीत का लच्छ राज के सभी 75 जिनों में 100 इंक्लूबेटर इस्थापित करना है बिलकुल एक और तीन इसके राइट आंसर है एवाला इसका सही आप्सन है मेरे बच्छो एवाला इसका सही आप्सन है बहुत बढ़िया प्रिस्न है चलिए कोशन संक्या हम आठ पे परते हैं देख लो कोशन संक्या आठ क्या कहती है बहुत बढ़िया बढ़िया प्रिस्न है योजनाओं से केंदर राजी सरकार की योजनाओं से प्र कि इस आठ नंबर प्रिस्ट में क्या कहा गया है निम्न लिखित योजनाओं को उनकी सुरुवात होने के काल करम अनुचार व्यविस्थित करना है ऐसे प्रिस्ट जो है मेरे बच्चों UPPSC द्वारा बहुत पुछे जाते हैं चाहे आपका इस्टियो हो चाहे आपका आरो यारो हो UPPSC हो इन सब परिच्चाओं में काल करम अनुचार उनको सजाने को बहुत बोलता है कोई भी हिस्टी का पेपर हो एक्नॉमिक्स का स्लेवस हो हिस्टी का हो सम में पूछा जाता है ठीक है चलिए इसमें जो है प्रधान मंत्री किशान मानधन योजना प्रधान मंत्री किशान मानधन योजना मेरे बच्चों यह आई थी दो हजार उन्नीस में जानकना प्रधान मंत्री किशान मानधन योजना यह आई थी दो हजार उन्नीस में और इनाम योजना दो हजार सोला में आई थी मेरे बच्चों और एक है उजला योजना 2.0 ठीक है यह आई थी 2021 में और एक है प्रधान मंत्री मार्त मंधन योजना यह आई थी 2017 में ठीक अब इनको तो आप काल कर्मा नुसार आप इनको देख लीजिए ठीक है क्या कह रहे हैं देखी सबसे पहले आप क्यों आई थी 2017 ठीक है सबसे पहले आपकी आई थी 2017 चिक यहाँ पर सभी 2016 यहाँ पर 16 कर लो भई फिर 2019 एक फिर आपकी 2021 दो चार एक तीन दो चार एक तीन दो चार एक तीन मतलब डी वला उप्शन राइट है ठीक यह इसका काल कर्म है चलिए नौ नमबर पर आते हैं कोशन नमबर नो चलिए बढ़िया बढ़िया कोशन नौ नमबर कोशन देखिए देखिए देखो अभी यह योजना जो है मेरे बच्चो बहुत जल्दी ही जारी हुई है यह योजना शरत सुरच्छा से संबनलित है यह योजना जो है मेरे बच्चो शरत सुरच्छा से संबनलित है बहुत इंपोर्टेंट है ध्यान रखना चिक है आगे बढ़ते हैं कोशल संक्या 10 क कोशल संक्या 10 की तरब देखो 10 नमबर क्या कहा जाता है बहुत बढ़िया प्रेशन है अक्तूबर 2019 में उत्तरप्रदेश सरकार द्वारा प्रारम की गई कन्या सुमंगला योजना का मुख्य उद्देश क्या है ठीक बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया प्रेश कन्या सुमंगला योजना का मुख्य उद्देश क्या है देखो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ यह योजना एक परिवार में दो बेटियों से सम्मलित हैं दो बेटियां है तो उनको इसका लाब मिलेगा कन्या सुमंगला योजना चिक अगर दो बेटिया हैं तो उनको लाब मिलेगा फिल्कुल मिलेगा चिक वित्ती सहता वित्ती सहता इनको दी जाएगी वित्ती सहता प्रदान की जाएगी अगर अगर इसमें अगर भी है क्या अगर अगर उनकी आयत तीन लाग से कम है ये भी जाना अगर उनकी आय जो है मेरे बच्चों तीन लाग से कम है तो जो है ये लाब दिया जाएगा तो चलिए आगे बढ़ाते हाँ इसका दस का अंसर क्या है मुख्युद्देश क्या है कन्या भूण हत्या को समाप्त करना तथा परिवार न्यूजन को बढ़ावा दे करना आधिवासी समाज की वेडियो को सिच्छा परदान करना 18 से अधिकायू की गरीवी बालिकाओं के विवाह उची प्रबंद करना उप्रोक्त सभी दस नंबर इसका ये वाला राइट आंसर है चलिए कोशन सम्भें 11 कितर परते हैं 11 11 का कहता है इसको भी देख लो 11 का कहता है देखिए फरवरी 2018 में पूर्वी उत्तर परदेश में निमलिकित में से किस एक समस्या से निपटने है तो दस्तक अभियान प्रारम किया गया भैया दस्तक अभियान बहुत बढ़िया प्रेस्ऩाँ वह psychopath ऑभियान जु है प्रारम किया गया जापानी इंस्फिकलेश लैटिस से मलेrzyया से तो यह जापानी इनसेफलास्टिस से जो है दस्तक अभियान जो है यह शुरू किया गया कोशन संख्या 11 ठीक है जो है इसे हम दिमाकी बुफार के नाम से भी जानते हैं दिमाकी बुखार यह फ्लैवी नामक जो है वाइरस से फैलता है ध्यान रखना ठीक है बहुत बढ़िया प्रेस्टन है नोट कर लीजी गया आगे बढ़ते हैं कोशन संख्या 12 पर कोशन संख्या 12 देखिए 12 कोशन नमबर क्या कहता है कोशन नमबर 12 दिसंबर 2022 में भारत के किसे परियोजना को संयुक्त राष्ट द्वारा विस्थ की दस सीर्स बहाली पहलो में जो है रूप से मानिता प्रदान की गई है कोशन बहुत बढ़िया है दिसंबर 2022 में भारत की किसे परियोजना को संयुक्त राष्ट द्वारा विस्थ की दस सीर्स बहाली पहलों के रूप में मानिता प्रदान की नमाम गंगे योजना राष्ट यजीव का मिशन आयूशमान भारत मिशन या आयूशमान कोशन संख्य 12 तो इसका आंसर सही है नमामी गंगे परियोजना नमामी गंगे परियोजना बहुत बढ़ी आपस नहीं के अंतरकार की योजना है वारारती के स्रिगारते स्टाट की गई है ठीक है इसके वीसे में आगे हम चर्चा करेंगे कोशन संख्या 13 की बात करते हैं देख लिए कोशन संख्या हम तेरा की बात करेंगे जानक न देखिए लिखा है लिखा है मेरे बच्चों कि अनुसूचित जाति जन जाति ओं महिलाओं को कारूबार के छेतर में सहयोग परदान किये जाने वाले इस्टेंडप इंडिया योजना का सुवारम मेरे बच्चों कब किया गया थाथ 5 अपरेल 2016 को किया गया था आंसर D नम्बर आ देखिए 5 अपरेल 2016 को स्टेंडप इंडिया की सुरुआत मेरे बच्चों की गई इसके तहट अप्रेल 2022 तक एक लाग तेती जा नोंसो पंचानवे खातू में, एक लाग तेती जा नोंसो पंचानवे खातू में, जो है तीस हजार एक सोशाट करोड रुपों का जो है रिड दिया जा चुका है ठीक है तेरा नंबर चौदा नंबर की बात करेंगे देख लिजे बहुत बड़ी आप्रिस्न है कुशन फरवरी 2022 में फरवरी 2022 में केंद सरकार द्वारा प्रारम की गई नौ भारत साशर्ता कारिकरम का उद्देश कुशन संख्या 14 इसका उद्देश मेरे बच्चो है वैस सिच्छा के सभी पहलों को कवर करना चिक सीधा सिधा आंसर चलिए कुशन संख्या 15 की तरफ बढ़ेंगे कुशन संख्या 15 की तरफ बढ़ेंगे देखिए 15 नंबर क्या कहता है कहता है निमलिकित में से किस एक बैंक द्वारा महिलाओं के लिए वित्ती योजना एवं निवेस को आसान बनाने है कि तुम महिला मिट्र प्लस नामध एक विश्य सुरिधा समपन योजना प्रारंग किया गया है तो यह है फेडरल बैंक ध्वारा कौनसी बैंक द्वारा है, फेडरल बैंक द्वारा मेरे बच्चों है, ठीक है, चलिए, आगे बढ़ते हैं, कोशन संक्या 16, कोशन संक्या 16 देखिए क्या कहता है, कोशन संक्या 16, प्रधान मंत्री, गरीब कल्यार पैकेज, जीम, जीकेपी, योजना, जो 20 अक्टूबर 2021 को समाप्त हो रही थी, में कितने दिनों, अवदिका सेवा विस्तार इस योजना को कितने दिनों के लिए बढ़ाई गई है, तो यह योजना 180 दिनों को लिए बढ़ाई गई है, कितने दिनों के लिए, यह योजना मेरे बच्चों 180 दिनों के लिए बढ़ाई गई है, चलिए, कोशन संक्या 17 पे नरेंद्र मोदी द्वारा आयुश्मान भारत डिजिटल मिशन का सुरम किया गया बहुत बढ़िया कोशन देख लिए निमलिखित में से किस्तित को प्रधानमंती नरेंद्र मोदी द्वारा आयुश्मान भारत डिजिटल मिशन का सुभारंब किया गया 27 सितंबर 2021 22 परवरी 2021 27 सितंबर 2022 या 27 सितंबर 2020 को कोश्चन नमबर 17 इसका आंसर है 27 सितंबर 2020 को आई श्रुमान भारत डिश्टल मिशन की सुरुवात परधान मंत्री नरेंद्र मूदी द्वारा की गई चलिए कोशन संख्या 18 की बात करते हैं बहुत बढ़िया प्रिशन है देख लिजिए देखिए 18 क्या कहता है कोशन संख्या इसको भी देख लो अगस्त 2020 में अगस्त अगस्त 2020 में उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा प्रारम की गई मेजर ध्यान चंद विजेपत योजना का उद्देश क्या है इसको भी देख लो राष्टी अंतर राष्टी खिलाडियों उनके परिजिनों को हेत नौकरी में अरक्षर प्रदान करना भूत पूर भाती खिलाडियों को वित्ती शहता प्रदान करना विविन्द खेल परियोजनाओं है तो अंतर राष्टी स्थर पर स्टेडियम का निर्माण राष्टी अंतर राष्टी खिलाडियों के घर तक पक्की सड़क का निर्माण ये जो है question बहुत बढ़िया question है 18 number मेरे बच्चू तो ये इसका D option चाहिए राष्टी अंतर राष्टी खिलाडियों के घर तक 20 शड़क का निर्माण किया जाना है और भी लोग 17-13 खिलाडियों पर ये काम चल भी रहा है सड़क का निर्माण किया भी जा रहा है ये जो है इसका answer है नीजर ध्यान चद्वुजेपत का answer आपका ये रहा question संक्या 19 की तरफ बढ़ेंगे देख ली जिए बहुत बढ़िया प्रेस्न है PM गति सक्ति मिशन को गति देने वाले कारकों में निम्न में से कौन एक नहीं है PM गति सक्ति मिशन को गति देने वाले कारकों में निम्न में एक कौन सा नहीं है बहुत बढ़िया प्रेस्न है मेरे बच्चों 19 नमबर तो सड़क है लॉजिक अमसरनाशना है लाजिस्टिक विमान पत्तन है उर्वरक नहीं है इसका ये वाला राइट आंसर होगा D वाला कोशन संख्या 20 की तरफ बढ़ेंगे उत्तर प्रदेश पहुत बढ़िया प्रेस उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा एक जिला एक उतपाद योजना की शुरुवात कब के गई कई परिच्छाओं में पूचा भी गया है कई परिच्छाओं में पूचा गया है उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा एक जिला एक उतपाद योजना की शुरुवात के गई कब के गई देख लिए 24 जनुरी 2018 24 जनुवरी 2019 या आपका 2 अक्टूबर 2018 ठीक है तो इसका आंसर आपका है मेरे बच्चू ए नंबर 24 जनुवरी 2018 को जो है एक दिला एक उत्पान यूजना की शुरुवात की गई मेरे बच्चू बहुत बढ़ी है प्रस्न है लियान रखना चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स 21 नंबर 21 नंबर क्या कहता है बहुत बढ़ी है प्रस्न है यूजनाओं से संबंदित प्रस्न है यह ज्यान रखना और यह केंद्र सरकार राजिसरकार दोनों से संबंदित है और बहुत बढ़ी है प्रस्न है बहुत इंपोर्टेंट है यह निम्ण में से किस एक पंचवर्सी योजना में राष्टी सामाजिक सहयता कारिकरम लागू किया गया, बहुत ही बढ़िया प्रिशन है, कोशन संख्या 21, ठीक है, तो आठवी पंचवर्सी योजना, आठवी पंचवर्सी योजना में राष्टी सामाजिक सहयता कारिकरम बाइस क्या कहता है देख लो ये भी बहुत बढ़िया प्रस्ण है ठीक प्रस्णों का लेविल जो है इसका आप खुछ समझ सकते हैं कि आपको कैसे प्रस्ण जो है आपको योजना के समझ में निम्निकित कतरों पर आपको विचार करना है ये कोशन बहुत ही इंपोर्टेंट है मेरे बच्चों चलिए स्टार करते हैं इस योजना का सुवारा को पानी पत हरियाना से हुआ बिल्कुल सही है आगे बढ़ते हैं इस योजना की घोषना 22 जनवरी 2015 को प्रदान मंती नरेन बोजी दोरा की गई बिल्कुल सही है चलिए आगे बढ़ते हैं इस योजना का कृर्यायन, मानो, संसादन, विकास मन्तराले, स्वाश्ट्रेउं, परिवार कल्यान मन्तराले तथा महिलाउं, बाल, विकास मन्तराले द्वारा सही तृट्रूप चे किया गया यह है यह भी सही है तो एक दू तीन इसके सही है तो सी वाला ओप्शन इसका right होगा सी वाला बाइस का सी वाला मेरे बच्चो ऑप्शन इसका right होगा चलिए आगे बढ़ते हैं next question की तरफ कोर्शन संख्या 23 कोष्ण संख्या 23 कष़िऊ देखिए निभ्हिये कान स्वाधार योजना के संबन्द में सकते हैं स्वाधार योजना ठीक स्वाधार योजना के विशे में निम्न में कौन सा जो है कथन सकते हैं बढ़िया ठीक है देख लीजिए बहुत बढ़िया प्रिशना है इस योजना का प्रारम 2000 हजार इस योजना का प्रारम दो हजार एक दो हजार दो में किया गया इस योजना ग्रामीन महिनाओं की रोजगार के उद्देश की पोर्ति करती है चलिए इसका ये वाला option एक या योजना दो हजार एक दो हजार एक दो हजार दो हजार दो हजार दो हजार गना तो केवल कंतर एक सत्य है या यह 20 नंबर स्का राइट अंसर ओगा वह समन यह यह शुला महिला वाला व्कासम बॉहले द्वारा चुल युवर और यह अधे लिए उस मुयन 24 है भारत में अनुरत योजना किस वर्स में कारिसेल हुई भारत में अनुरत योजना किस वर्स में कारिसेल हुई अभी गोडगिल वाला पूछा गया था पीटी में भारत में अनुरत योजना किस वर्स जो है चालू की गई ठीक है अनुरत योजना किस वर्स जो है चालू की अलो है अलो है ठीक एक स्वर्ष चालू की गई ठीक है ध्यान लगण पूशन संक्या 24 24 अर्षेट नगतर अठतर नुन्यासी अठासी नवासी और यह नवब्वेख ठीक है तो इसका जो है आपका भी वाला से जोगा भी वाला ठीक है पांचवी पंचभर्षी योजना को समाप तरके एक वर्ष की योजना चलाई गई थी ठीक है ध्यान लखना वो गहुत इंपोर्टेंट है ठीक है ठीक है तो यह अठतर नियासी में जो है स्टार्ट की जी चलिए आगे बढ़ते हैं कोशन संक्या 25 कोशन संग्या 25 क्या कहता है इसको भी देख लो सूची एक और सूची दो से आपको सुमिलित करना है एक तरफ पंचवर्षी योजना है एक तरफ लच्छ जो रखा गया है विकास लच्छ उसको आपको मैच कराना है बहुत बढ़िया प्रिस नहें 25 नंबर बहुत ही इंपोर्टेंट प्रिस नहें मेरे बच्चों द्यान द्यान एक न और दिति पंचवर्षी योजणा का 4.5 था तो पहले का 4 फिक दूसरे का 2 यह जिन अबर इसका राइप फिर आपका जो है दिति पंचवर्षी योजणा 5.6 और डी नंबर का है यह आपका 1 हो जाएगा 5.7 चतुत पंचवर्षी होजणा इसका यह राइट महत्त्पूर कोशन है देखलीजिए योजनाव' से सम्मंदित है दिखिए कोशन है निमलिखित योजनाव' पर विचार केजिए तथा उनके कालकर्मानुसार गुच्ब करना है बहुत बधया प्रिसमन देखलीजिए इंपोर्टेंट महत्पूर्ण नेशनल डिज्टल हेल्थ मिशन नमाम यंगे स्टार्ट अप इंडिया इसके लिंडिया चारो यह स्कीम बहुत इंपोर्टेंट है बहुत ही महत्पूर्ण है मेरे बच्चो 27 सेप्टमबर 2020 को यह स्कीम जो है आई 27 सेप्टमबर 2020 को नेशनल डिज्टल हेल्थ मिशन इसकीम जो है अश्टित में आई और नमाम यंगे जूम 2014 में आई यह स्टार्टप इंडिया और इसके लिए इंडिया की अगर हम बात करें तो यह 2015 में आई ठीक है अब हम देखते हैं काल कर्मानुसार सबसे पहले आएगा 2014 2014 फिर 2015 दो फिर चार दो चार दो चार दो चार दो जगा है फिर चलिए पहले आया आपका 2014 फिर आपका दो चार ये फिर चोला तीन कि दो चार तीन ये बी वाला आपका राइट आनसर है लास्ट पर फिर आपका एक आजाएगा बहुत बड़ी है प्रिशन है बहुत इंपोर्टेंट प्रिशन है चलिए कोसन संक्या ट्वर्टी सेवन की बात करेंगे 27, क्या कहता है कोशन संक्या 27, देख लीजिए, कह रहा है निम लिखित, केंडरी, योजनाओं, पर योजनाओं को सही कालकरम की अनुसार बिवस्तित कीजिए फिर बहुत बढ़िया प्रिशन आ गया कालकरम के अनुसार आपको बिवस्तित करना है मेरे बच्चों बहुत बढ़िया प्रिशन है, फिर वही ये जो है कुशन, ये 27 नंबर है, बढ़िया प्रिशन है परधान मंतरी किशान सम्मानिद योजना, परधान मंतरी जुला योजना, परधान मंतरी मात वंदन योजना और शुकन्या सम्रिद योजना इसे काल करम के अंसार आपको सुमेलित करना है 27 नमबर ठीक बहुत बढ़िया प्रिस्ण है यह ठीक चलिए इसके विशे में हम लोग बात करते हैं ठीक है पियम किसान सम्मानित 24 फरवरी 2019 को आई 24 फरवरी 2019 को जो है पियम किसान सम्मानित योजना आई प्रधान मंत्री उज्वला योजना मेरे वच्चों जो है यह आई एक माई 2016 एक माई 2016 को आई ठीक और प्रधान मंत्री मार्त बंधन योजना ये 2016 को आई एक सकेन ठीक हां प्रधान मंत्री उज्वला योजना 2016 को आई ये 2016 में आई थी ये वाली जाना करना और ये एक जन्वरी 2017 को आई ठिक है और लास्ट है सुकन्या समर्द योजना 26 जन्वरी 2015 को आई 26 जन्वरी 2015 को आई अब इसको सुमेलित कर लो सबसे पहले आएगा आपका 2016 मतलब प्रधान मंत्री उज्जुला योजना 2 ये नहीं होगा, ये नहीं होगा, ये नहीं होगा वी वाला राइट आंसर होगा फिर आपका आएगा 3 2017 फिर आपका आएगा 4 2015 की 2019 आपका ये वाला राइट आंसर है चलिए कोशन संख्या बढ़ते हैं 28 कोशन संख्या 28 38 देख लिजिए बहुत बढ़ी आप्रिसन है ठीक है नियूनतम हाँ निमलखित पर विचार करना है नियूनतम आवसकता कारिकरम छेत्री ग्रामीड वैंकों की स्थापना काम के बदले अनाच कारिकरम काम के बदले अनाच कारिकरम इसको थोड़ा मैं और यादा जूम कर दे इसको मैं फृस से इरेश कर देता हूं चीक है देख लिजिए बहुत बढ़ी आप्रेस्ण है नियूनतम आँस्कतार करम छेत्री ग्राम्री वैंकों की सथावना काम के बदले अनाच कारिकरम उप्र लोक्त सभी किस पंचवर्सी योजना की विशेस्टाय हैं किस पंचवर पांचवी छटी सात्वी किस पंच वर्षी योजना की विश्यस्ताइं है मेरे बच्चूं तो ये पंचवी पंच वर्षी योजना की ये विश्यस्ताइं है झाल फिक चलिए आगे बरते हैं कोसन संख्या Wagyananda Qashky 29 देखो क्या कह रहा है देखिए निम्लिकित योजनाओं में कौन सी ग्रामीड विकास से सम्मन्नित है EAS ये भी ग्रामीड विकास से सम्मन्नित है JRY ये भी है RLEGP ये भी है और Trisum ये भी है मतलब ये चारों योजनाओं यो हैं वो ग्रामीड विकास से सम्मन्नित है ठीक है तो इसमें option इन में सभी option छोड़े हैं इन में सभी यह चारो option है ठीक इसके विशे में थोड़ा हम देख लेंगे ठीक है यह देख लिए ट्राइसेब ट्रेंडिंग एंड रूरल यूद फॉर सेल्फ इंप्लॉयमेंट आरेल इजीपी रूरल लैंडलेस इंप्लॉयम इस प्रोग्राम और इस इंप्लॉयमेंट एजुरेंस स्कीम और वाज स्टार्टेट यह यह यूजना स्टार्टेट मर्जिं एन अरेपी एंड आरेल इजीपी अप्राइल निशो नमासी यह दू यूजनाओं को एक में करके जे आर भाई यूजना का निर्मार्ड जो है क ठीक है चलिए लास्ट कोशन पर हम लोग आएंगे लिए नेक्स्ट लास्ट कोशन देख लिजिए तीस नंबर तीस नंबर क्या कहता है कोशन देख लिजिए क्रसियों मखाद सुरच्छा से समंदित निम्न योजनाओं में से कौन सी एक कालकरा मुनफार अन्तिमिस्थान पर आएगी ठीक है अन्तिमिस्थान पर आएगी ध्यानकना यह इनाम हमने पीछे बताया है भी ठीक है ध्यानकना तीस नंबर ठीक है तीस नंबर का जो है जो इनाम है 14 अप्रेल 2016 में आई 14 अप्रेल 2016 को ये इनाम योजना आई और मर्दा स्वास्थकार योजना मेरे बच्चों 19 फरवरी 2015 को आई और राष्टी क्रसी विकास योजना जो है ये अप्रेल 2012 में आई और राष्टी खादी प्रसंसकर्ण मिशन ठीक है ये 2008 में आई 2008 में आई है तो किसी 20 सब्सक्राइब संबस्क्राइब योजना ये आपको से बाद года या जौहां जो शोनसे भाए जो Touch यह आपके और फीजरों से बखुत बढ़ी हाफ प्रेश्न है मेरे बच्चों एक जी शिए और बता दें मैं इसकी PDF टेलिग्राम चैनल इस्टेडी विद नीरसर पर मिलेगी ठीक है नीरसर पर मिलेगी AGTA विजेपत विजेपत 2.0 बैच स्टार्ट हो गया है ओफर में हैं इसमें 499 में आप जो है AGTA बैच ले सकते हैं इसके बाद इसके प्रैस पड़ जाएंगे ठीक है चैनल को जुरूर सस्क्राइब करिए और दोस्तों सेर करिए इससे आपका सेलेक्शन हो दोस्तों नमस्कार रहनुआ बाए बाए